कि अब दोस्तों स्वागत करता हूं सभी का अपने स्ट्टीट इनल स्टिविल घ्यान में तो आज की क्लास इस टार्ट करते हैं तो आज की पढ़ना किया है आप सभी को पता है कि डेली बेसिक पर हम लोग प्रैक्टिस कर रहे हैं सशीज यह मेंस के लिए और आपको रोजान का तो मैं आज वैसे इंप्राइंस है कि जाए तो मैं यह यह को देखा होगा तो एक ही कुश्यन में तीनों केस आपका आज आएगा तो क्लास को पूरा देखिएगा अगर चैनल पर नए हैं चैनल को सब्क्राइब कर यहां परिशान हो ना एक्जाम ही है हो जाएगा कोई कोई कोई हो जायगा मैं सकवान जन्भायों का हुआ है पईराम से जो है धैर के साथ आता है कोई में दिक्क्कत बात करते हैं कि यह जीरोप लिया है वह कौश्चन कि ब्राटी ऩॉइन किशन को बनाते हैं तो जिनके पास भईया मैंने पीडियाफ भेयर दिया थी जिनका पीडियाफ्त होगी मैंने पेडिया था बाकि जो लोग अभी हमारे ग्रूप से नहीं जुड़े हैं वह डिस्क्रिप्शन में और वार्ट्सअप ग्रूप में जुड़ सकते हैं आपको लिंक वहां पर दी गई है तो यह कुश्चन है टीपीम का जहां पर आपको दे रखा है इसकी जो भी है वह आपको दे रखाए डायेक नोट करता हूं पुरा लिखोंगा नहीं बस क्या निकानना वह द्यान देना है ठीक है और इसकी डेफ्ट आफ फिलेंज होता है इसको लोग डी आफ से करते हैं तो यह आपका 120 mm है और आपके यहां पर पांच बार है कितनी बार है नमपर आप लगी हुई है और यह जो बृत है जो कि हमारा 300 mm है ठीक और इसकी जो इफेक्टिव डेफ्थ है जिसको लोग डी कहेंगे तो कितना है विज्ञा कितना है 600 mm एफेक्टिव डेफ्थ है ठीक और यहां पर जो गिवन है गिवन में क्या दिया हुआ है तो आपको एंटेंड एंड एफई 415 एफई 415 आपको यह दिया हुआ है कि लिए बिजबल है ना कोई दिकत हाँ प्रापर आपको दिख रहा है कोई दिक्कत वाली बात नहीं है चलो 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 फिर चलो क्ला को कॉश्चन को कांटिन्यू करते हैं और इसमें निकालना क्या भी है निकालना आपको है अल्टीमेड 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 मुवमेंट आफ रेजिस्टन्स निकालना मतलब कि यह क्या निकालना है आपको इम ओर निकालना है तो अब चलो टीक है आपने देखा के नोड़कर लिए चीजे निकालना पड़ेगा कैलकुलेशन आफ बिद आफ फ्लेंज निकालना पड़ेगा ठीक है तो इसके फ्रमुला क्या होता है एल नौट डिवाइड बाई एल नौट भी प्लस के फोर प्लस फोर प्लस की बीद और बी आपका इनमें जो आपका मिनमम होगा वह होगा तो जिनके पास पीडियाफ है कुश्चन में क्या लिखा हुआ है कि डिटर्माइन अल्डेमेट मोमेंट आफ रिजेस्टन्स आप सिंपली सपोर्टर आइसो लेटर के लिए लग अल्ड़ की लेंगे हम सिक्साउजेंड डिवाइड भाई शिक्स आउजेंड और भी आपका होगा यह नाइन हंडेट एमें यहां प्लस पोर नाइन हंडेड एम प्लस के बीडबलू बीडबू यहां पर कितना हो जाएगा आपका 300 mm हो जाएगा इसको सॉल्व करोगे दो 800 800 points आचसो 62.5 मैंने calculate करके रक है अंधारत भी है इन दोनों में निम aan यहां तो यहां से अ अपका होगा 800 ah कितना हो जाएगा 860.5 अब का बिधा फ्रंज आ गया बस अ बिधा निकल गया उसके बाद मने यहां पर किसना निकाला यहां पर कुछन क्कुश्ट में आईसौराट के हिसाब से लोग निकाल लेंगे अब हम आगे बढ़ेंगे और इसमें आपको पता इसमें ЦE सोता है समारा होता है हम खुर्ष को सब करना प्रक्षां करना होगी अंडर रिफोश्ट है कि ओपर वर बीञें कि कुछन को कैसे करना कोई भी कुछन चाहिए आपका सिंपल सिंपली सब्सक्राइब का कुछन आ गया या किसी भी कुछ चीज का अगया अगर वहाँ पर के वाल मुमेंट आफ रिजिशन निकालने के लिए कैलकुलेशन आफ यक्सी लिम्टिंग की बात करें तो आपको पता यक्सी लिम्टिंग की वैलू डिपेंड करता है ग्रेड पे जो की कितना होता है, 0.53D, किसके लिए, या फी 250 के लिए, 0.48D, किसके लिए, या फी 415 के लिए, 0.46D किसके लिए, या फी 500 के लिए, यहां पर grade कौन सा दिया है, यहां पर या फी 455 दिया है, यहां पर जो एक्सी लिम्टिंग निकल के आएगा, वो 0.48D से निकलेगा, तो आपको सबसे पहले किसी सक्षन का यह मोहार निकालना है दोनों को निकालने के बाद ही आप पता कर पाओगे सक्षन हमारा कैसा है तो वही हम लोग काम कर रहे हैं सबसे पहले हमने निकाल ले कितना आएगा जीरो पॉर एट एफेक्ज क्मान कितना चेह सो बताहों कितना यह बाताओ पॉइन्ट फोर एट मल्टिप्लाइचिक संदेड करो लाएगा कितना यां करो लिए लगा लाकिया एट इंटू हड़े तो इंटो इंटो शिटी कितना जाएगा आपका तो defy ने ले ले लेता हूं उसी में रखके बताता हूं तो 0.48 इंटो 600 कितना 288 तो यह हो जाएगा आपका 288 mm आपका आगया तो आपने यहां पर यह लिम्टिंग का मान तो निकाल लिया कि आपका 288 mm है पर अब हम निकालेंगे यहां पर सबसे पहले करेंगे क्या यहां पर मानेंगे कि की करेंगे कि हमारा नेटल एक्सिस लाइज इन है लाइज इन सिलेंज के रहा है अगर आपका निटका मोसा यहां पर यहां जाण यहां पर लाई करता है तो आप एक सिंपल का निकालते हैं तोसे एसे ही हम लोग इसका निकाल लेते हैं तो वो फार्मूला जो निकल के आता है 0.36 FCK ब्रिध अफ लेंग एक्स यू बराबर 0.87 FY AST जो 0.36 FCK BF एक्स यू फॉइट यू फाइश्टी तो यहां पर रखो वैलू 0.36 FCK कितना हो जाएगा 20 सब्सक्राइब को निकालना है बराबर जीरो पॉइंट एट से बन पॉइंट एट से बन यहां कितना है चार सो पंदरा और यहां पर पांच बार है पचीस हम्यम की मनलब की एक बार का एरिया सब्सक्राइब करो तो लगभग पांच सुननम सुर्पाइब तालिस पंजोग बीस चौबिस तो चौबिस सो तिरपन की लगभग यह एक स्कॉर एरिया आएगा आप कर सकते हो तो यहां डाइट हम लग देंगे क्या चौबिस सो चौवन यहां से आप यह सब्सक्राइब करो बताओ कितना रगलुह हम भी कैल्सी में रख़ रहे हैं आप लोग भी रखिए और बताईए कि आपकी किपनी आ रहे हैं ठीक है कोई दिक्कत यहां तक हाँ किलिए लिपीजबल आप सभी को है 21 कि अपकी जल्दी चैली रखक कि बताई 142.67 mm कितना रभी एक्षू के वैलू 142.67 mm आपका एक्षू की वैलू आपकी यहां पर आ रही है ठीक है तो आप अब यह चेक करो कि आपने जमसन क्या माना है कि हमारा जो नेटल एक्सिस है हो लाई कर रहा है अगर वो लाई करेगा फ्रेंच पोर्शन में तो मतलब कहने डेट अफ्लेंज यहीं तो केस होगा पर यहां पर एक्षू कि वैलू कितनी आ रही आ रही है रही है ८्लज सीन्ड़ ऑफ करें डेप दाफ नगक्त यहां कि वैलू रही है तो कहीं न कहुंद से बाहर आपका विव में आप वेव में आपका आ रहा होगा आपका जो दो यह हमने जो माना था कि आवर एजम्सन को आवर एजम्सन कि हमारा जमोटन क्या हो गया अब यह केस वन हो गया अगर यहीं पे यही फुल्फिल हो गया होता तो बस कुछ नहीं करना होता आराम से हम लग मुवार का लगातके 0. principal थी करके निकाल लेतें अगर यही लाई कर गया होता इसमें मलब समझदो यहां पर अगर यह फिलेंज वाले पॉर्षन में एक्सियू की बेलू 120 से कम आई होती है यहां लाई कर जाता तो हम लोग डारेक्टली बस यही हम लगा देते हैं मुवेंट आप रेजिस्टन्स का कौन सा भीया कि जीरो पॉइंट जीरो पॉइंट थिरी सिक्स एफ सी के वी एफ एक्सियू डी माइनस जीरो पॉइंट फोर्टू यक्सियू यही वाले फावले को लगा करके हम लोग अपने मुवेंट आप रेजिस्टन्स कैलकुलेट कर लेते पर यहां पे यह चीज फुल्फिल नहीं ह हो रहा है तो अब हमको केस्टू मानना पड़ेगा कि हमारा न्यूट्र एक्सिस लाई कर रहा है वेब पॉर्शन में और जो है केस्टू के तरफ हम बढ़ेंगे आगे तो वहां पर डिसक्स करेंगे क्या चीज़ें होती है वहां पर थोड़ा और चीज़ें का देखना हो कि आपका केस फुल्फिल नहीं हो रहा है आप लोग नोड कर रहे और नोड कर लीजिए इसको ठीक को क्या करेंगे फर्दरे केस टूभ नेंगे ठीक है केस्टू मानेंगे इसको इरेज कर देते हैं चलो टीबी में एक बार थोड़ा पढ़ लीजिए हो सकता है मालों एक्जाम में भूले बढ़के आही जाए तो आप छोड़ के मत आओ कुछ है नहीं बस फार्मूला आए दो तीन बार प्रैक्टिस करो गिलिख लिख के फार्मूले याद हो जाएंगे कोई दिक्कत वाली बात न हम के के जिए सएकंड की तरफ बढ़ते हैं कर ये तrän हमारा है जो यक्सिव वह ग्रेटार दें दे rainbow है जा रहा है मतना ने ब्सी नह personalities वह होता है इतना रेक्टेंगल अबने फार्म में फोर वाई तो यतना रेक्टेंगल होता है तब यहाँ पर लगाते हैं तो यहां पर यह मानते हैं कि हमारा जो डिफ्त आप फिलिंज है उसके ब़ाबर से अधिरी 3x7xu की जो वैलू आएगी 3x7xu की है क्या यह आपका यूनिफर्म इस्ट्रेस वैरेशन का वह पार्ट है कि अगर 3x7xu की वैलू depth आप फिलंज के बराबर या उससे अधिक होती है तो मानेंगे कि जो और फिलंज हमारा है फिलंज लाई कर रहा है यूनिफर्म में यूनिफर्म इस्ट्रेस के वैरियशन में लाई कर रहा है ठीक है यह कंडीशन होती है ऐसा हम केस मानके चल रहे हैं अब हम इसकेस में अपनी actual ईसको निकालेंगे तो उसके लिए लिखेंगे क्रकुलेशन आफ में एकचुल, एक्चुल डेट्ट रफ फ्ट नीडिल एकषिस अब इस-केस-में क्या होगा हमने मान लिया है की हमändert जो वेब है हमारा जो न्यूटल एक्सिस है वो लाई कर रहा है आपके वेब वाले पॉर्शन में तो इस केस में जो आपका फार्मूला होगा तो वेब का वाला पार्ट भी आएगा जब वेब वाला पार्ट आपका आएगा तो उस केस में जो आपका फार्मूला लगेगा व ब्रित आफ फिलंज माइनस के ब्रित था वेब बराबर 0.87 यह वाई एस्टी अब इस वाले फार्मूले का यूज करके 0.36 यह के ब्रित आफ निकालना है यह सारी वैलू को रखो आपको को दिक्कत तो नहीं होगी दिखने में हाँ सारी वैलू इसको रखो आप रखने के बाद यहां से एक्सियू कमान निकालो कितना आ रहा है यहां से आप एक्सियू कमान निकालोगे तो कितना आएगा भिया यहां प्रियों कमान 118.28 मैंने कल्कुरे废 करके रखा है 106-5.28 mm आप देखो आपका यहां से एक्षिव कमान केतना आ घया है एक्षिव देट अन्योथ यक्षिस कमान 107.28 mm अब यहां पर देखो आपने क्या माना है कि एक्षिव ग्रेटर डेटर देफ तो आप पहले चेक्ड करो पहले चेक करो कि XU 168.28 mm greater than depth of flange मतलब की 120 तो यह तो आपको पहले condition fulfill हो रही है कि XU greater than df लेकिन अब अगर flange आपका uniform वाले portion में लाई कर रहा होगा तो यह वाली condition भी fulfill होनी चाहिए चेक करो depth of flange मतलब की 120 less than होना चाहिए या equal to होना चाहिए किसके थिरी बाई सेवन यक्सिव के यक्सिव कमान एक्सो अरसेट पॉइंट इसको स्वाल्प करो कितना होगा थिरी बाई थिरी मल्टिप्लाई 168.28 डिवाइड बाई के सेवन तो 72 यह कितना आएगा पूरा यह आएगा 172.12 mm तो आप यह बता हो कि क्या इससे कम यह इससे बराबर वाले कंडिशन को फुल्फिल कर रहा है तो भया नहीं फुल्फिल कर रहा है क्योंकि डेफ्टाप्लाई 120 है और यह 72 पॉइंट मैं मतलब कि आपका जो इस्ट्रेस का वेरियसन है यह आपका डेफ्ता अगर यहा रहा है यहीं पर आपका यहीं तक ही आपको यूनियफार माले आपका बाले तो मुलख सपाल सेकंड् सेकंड ने सब्सक्रेस प्रफिर हम आपकेटा है कि जब भी आपका यह फुरिन्हीं होगा तो उसकेश में आपका जो कि इतना और हो गया तो हम क्या करेंगे इसको इरियाज कर देंगे ठीक है यह क्या हो गया तो आप ने देखा कि का मॉंत आपका ऐसे ही निकले यहां तक आ गया पर अब यहीं से एक चीज मुद्दा और बन जाएगा एक मुद्दा क्या बनेगा कि आपका जो है यहां पर चीज समझना कि यह तो आपका इतना आएगा और यह कमान इतने भी आपका फुल्फिल हो रहा है कि वाले पोर्शन आपके रख साएगा पर यहां पर डेप्स अपर फ्रेंज है वह लेस्ट नाएक रख जब यूनिफार्म पोर्शन जब आपका फ्लंज उनिफार्म पोर्शन में नहीं करेगा तो यह कि तो फुल्फिल हो तो आपका हो जाता है अब यहां पर देखने को मिलेगा जब आप मुवमेंट आप रिजिस्टनस अब निकालोगे तो यहां पर अपको देखने के मिलेगा लिखो अब यहां पर आपका चला यहां यह तो वही रहेगा यहां से आप यह मानना पड़ेगा फिर आपके इतना ही आएगा पर यहां पर जो वैरियसन देखने को मिलेगा मोमेंट आप रिजिस्टनस वाले फार्मूले में क्योंकि अब जो फार्मूला होता है वह आपका होता है जीव पाइंट थिरी सिक्स एफ सीके बीडवलू एक्स यू डी माइनस 0.42 एक्स यू पलसंग जीव पाइंट फॉर फाईफ एफ सीके अब यहाँ पर ивृत आफ फिलंज मायनस के वी डबलू ठीक है अब यहाँ पर डेफ आफ फिलंज से मलडीपलाई ना होके एक यह तर्म आएगा YF इंटू इंटू टेफट आफ फिलंज मायनस YF बाई टू ठीक है डी-YF बाई-2 डिप्ता फ्लेंट तो आएगा नहीं वाईएफ आजाएगा तो 0.36 FC के BW XU D-0.42 XU प्लस 0.45 FC के YF BF-BW D-YF by 2 अब ये फार्मूला आपका यूज होगा अब भीया पुछोगे यूज है यूज है कि जब आपका फिलंज वाले पॉर्शन में आपका जो जो इस्ट्रेस का वरियेशन होता है वह यूनिफार्म नहों करके वहां पैराबोला आजाता है तो इसलिए इस इस्ट्रेस को इसली कैलकुलेट करने के लिए के आई एस कोड कहता है कि एक टर्म अब जहां डेफ्टा फिलंज आप ले रहे दे वहां वाई यफ लो अब बस आपको इस समय याद कर लेना है कि वाई यफ हमको लेना है अगर केस्थ्री बनेगा तो वाई एफ का जो फार्मूला निकल क्या तो वह होता है वाई आप बर प्लस जीरो पॉइंट सिक्सफाइब डेफ्ट अफ्लेज एक सो बीस इसको कैल्कुलोटर में रखो और बताव कितना रहा है वाई यह कमाल कितना आएगा जीरो पाइंट फाइप इंटू 168.28 प्लस 0.65 इंटू एक सो बीस तो एक सो तीन दसमलो एक सो तीन दसमलो दो चार आएगा एक सो तीन दसमलो दो चार दो आएगा किसका मान वाई एफ का मान निकाल लिया अब इस वाल एक क्वेशन में सारी वैलू रख दो और कैल्सी में एक बार ही रखके स्वाल बगल लो तो रखो वैलू 0.36 FC के आपका 20 है वी डबलो आपका 300 एम है 168.28 ब्रेकट में आपका हो जाएगा 600 माइनस जीरो पॉइंट फॉर टू एक सू कमान एक सिक्सो अर्शल दसमलो दो आठ है प्लस पॉइंट फॉर फाइफ प्लस जीरो पॉइंट फॉर फाइफ सीके कमान ट्विंटी है ब्रिथा प्लिंज आपका कितना है आट सो बाइंट फाइव है रखने के बाद अपने कैल्सी में यमोर कमान निकालो जल्दी बताओ कितना आएगा तो मैंने यह निकाल लखा है यह वैलू आती है कि टीव में आपके तीन केस बने कि बने कर दो है कि यह तो आपका लाइक करेंगा वैरेशन होता है अच्छा इतना समझ में आ गया आपने इसको सब नोट कर लिया होगा ना अगर नोट कर लिया है तो एक बार स्कीन सॉट लिजिए मैंने हो गया हूं सब्सक्राइब करोगे तो आराम से हो जाएगा थोड़ा मैं बता देता हूं कि यह कैसे होता है ठीक आप यहां देखो आपकी यह टीबीम हो गई कि जब आप इसका इस्ट्रेस डिस्टिवियूशन बनाओगे मनलब जो इस्ट्रेस डियाग्राम बनता है तो वह ऐसे बनता है है ठीक है त्वेहिए का तो यह इतना पार्ट देखती हो एसे बच्छन होता है वो ऐसे होता है मलब की यूनिफार में होता है को के लिए हैई इसे पार्ट बैखल्स का होता है अज् door यहां से चेक करते हैं कि जो डेक्ट आप फ्लंज है क्या डेफ्ट आप फ्लंज पूरा का पूरा इस वाले में आजा रहा है मनलब डेफ्ट आप फ्लंज की डेफ्ट आफ फ्लंज जब भी आपका लेस्ट से जेकिसे नहीं एक्षियु से आजाएगा में लाइर गया अगर यहीट थेवा उपर गुसख जाए मनलब यहाँ तक आजाए तो अपका ज्यादा हो जाए 500 को जादा हो युनिफार्म वाले पोड्शन से तब आपको यह लगेगा कि आपके इसी फ्लेंज वाले पार्ट में आपका पैरा वोला वाला भी इ स्टार्ट कर देंगे यह कहता है कि आपका करने के लिए आज की क्लास में हमने को देखा अच्छे से किया उम्मीद करता हूं आपको समझ में आया होगा कहीं पर कोई समस्या हो तो बाद में आप करके मुझसे पोश सकते हैं हम आपके रिपलाई हर एक क्मण्ड को ब्रापर तरीके से बढ़ते हैं तो कल की क्लास में हम फिर प्रक्टिस सीट हम आपको देसे हैं इंपॉस्टन की जो भी आपकी इंपॉडन।ंन है सब्माइन से में आने के फुल्फिल चांस रहेंगे उन्ह लोग सब्सक्राइब जरू करिया है मिलते हैं फिर कर इसी टाइम पर तब तक लिए थैंकियो जाएं इन जय बारत